आपको लगता है जैसे युगों तक वो दुख बरकरार रहा है, ऐसा भी आपने जरूर अनुभव किया होता है। पहुंचे, जब आप क्राउन पर पहुंच जाते हैं, सहस्रार पर पहुंच जाते हैं, तो सिर में चींटियों के चलने जैसा अनुभव होने लगता है। दोस्तों, क्या आपने कभी Timelessness वाली स्थिति को अनुभव किया है? अर्थात समय के अंतराल से पार चले जाने वाली स्थिति का आपने कभी भी अनुभव किया है? आज मैं आपको विस्तार से Timelessness वाली सिचुएशन के बारे में बताने वाला हूं और ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। जी हाँ, सेल्फ अवेकनिंग मिशन से Sanjiv Maliek। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये टॉपिक Timelessness वाला बहुत ही पुराना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस मुद्दे पर एक बिल्कुल नए अंदाज में हम चर्चा करेंगे। समय शून्यता अर्थात टाइम के पार निकल जाना एक ऐसी अवस्था जब आपको समय का पता ही ना चले कि समय जैसी कोई चीज है। ऐसा कभी भी अनुभव हो सकता है। ध्यान की गहराइयों में ऐसा अनुभव होना बहुत उत्तम है। कभी-कभी किसी बहुत ही प्यारे दोस्त के साथ समय बिताते हुए आपको समय का एहसास ही नहीं होता कि कितना समय निकल गया है। और कभी-कभी दुख की घड़ियां बहुत ज़्यादा छोटी होने के बाद भी, मतलब एक घंटे की दुख आपको लगता है जैसे युगों तक वो दुख बरकरार रहा है, ऐसा भी आपने जरूर अनुभव किया होता है। तो इसी जो Timelessness का जो प्रिंसिपल है ये रिलेटिव है, माना आप फील कर रहे हो, हर व्यक्ति इसको फील कर पाए ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, पर यह अनुभव होता है आपके परिप्रेक्ष्य में, आपके कंटेक्स्ट में बिल्कुल अनुभव कर सकते हैं। क्या आपने कभी अनुभव किया है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब इस टॉपिक के बारे में आपको मैं अलग-अलग तरीकों से उदाहरण देकर बताता हूं। जैसे आपने Time Machine के बारे में जरूर सुना होगा, तो भौतिकी की साइंस की एक शाखा है क्वांटम फिजिक्स, जो समय शून्यता को किसी दूसरे रूप में परिभाषित करती है। इसके अनुसार Time Machine की परिकल्पना की गई जिसमें बैठकर आप भूत और भविष्य दोनों का सफर तय करते हैं। क्वांटम फिजिक्स की ये थ्योरी जो है वो परमाणुवीय गति और प्रकाश की गति की रिलेटिव थ्योरी पर आधारित है। यानी आप किसी भी स्थिति में इन दोनों की गतियों में अगर आप एक हार्मनी स्थापित कर दें तो आप पास्ट और फ्यूचर दोनों को देख पाने में सफल हो सकते हैं। हालांकि ये अभी तक एक कल्पना मात्र है और इस पर अनेक तरह की मूवीज भी बनी हैं। आपने Time Machine जैसी मूवी के बारे में जरूर सुना होगा, अगर नहीं सुना तो ऐसा आप YouTube पर सर्च करके देख सकते हैं। इसमें अनेक अनेक थ्योरियां दी गई हैं जिसमें Time Machine के अलग-अलग रूपों में बताया गया है। कुछ लोगों में ये कल्पना भी की गई है कि उनके पास ऐसी शक्ति है या ऐसी मशीन है जिसके द्वारा वो टाइम के पार जा सकते हैं।
अब मैं आपको इसका आध्यात्मिक पहलू समझाता हूं। अगर स्पिरिचुअलिटी में आपको इसका अनुभव करना हो तो कैसे अनुभव किया जाए? कभी-कभी हो सकता है आपने कोई मधुर कीर्तन गाते गाते समय का एहसास खो दिया हो। कभी किया है आपने ऐसा? अगर हो तो जरूर बताना। कभी-कभी परमात्मा की दिव्यता में लीन होकर हो सकता है आपको समय का बिल्कुल बोध ही ना पता चला हो। आप बैठे थे और आप जब उठे उस अवस्था से तो आपको लगा जैसे कुछ समय व्यतीत हुआ ही नहीं है, लेकिन आपने घड़ी में समय देखा तो दो घंटे बीत चुके हैं। आपको लगा कि अभी एक सेकंड का भी टाइम नहीं बीता है। ऐसा बिल्कुल हो सकता है। क्या आपने कभी ऐसा अनुभव किया है? अगर हाँ तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर मेडिटेशन की गहराइयों में इस अवस्था को पाना हो तो कैसे होता है। वास्तव में जो मैं थर्ड आई एक्टिवेशन की बात करता हूं, बहुत बार आपने हमारे अन्य वीडियो देखे होंगे, मैं हमेशा चक्र साधना के बारे में जरूर बोलता हूं कि चक्रों की साधना की जाए तो चक्र साधना का अर्थ क्या है कि अपने शरीर में ऊर्जा के कुछ केंद्र हैं जिन पर ध्यान लगाने से आप उन चक्रों की ऊर्जा को एक्टिवेट कर पाते हैं। धीरे-धीरे जब ये ऊर्जा ऊपर सहस्रार तक पहुंचती है तो उसके बाद आप Timelessness का अनुभव कर पाते हैं। हालांकि नीचे के किसी भी चक्र पर ध्यान लगाते हुए Timelessness का अनुभव किया जा सकता है। हो सकता है कि आपको ऐसा अनुभव मूलाधार पे ही हो जाए, हो सकता है आपको हृदय चक्र पे हो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्राउन चक्र अर्थात सहस्रार पर जाकर तो ये अनुभव होगा ही होगा। वहां जाकर समय का बोध नहीं बचता। क्या आपने कभी सहस्रार तक की यात्रा की है? हमारे बहुत सारे वीडियो में क्राउन चक्र के ऊपर मैंने विस्तार से बताया है। SanjivMalik क्राउन चक्र के नाम से आप वीडियो सर्च कर सकते हैं, आपको अनेक वीडियो मिलेंगे। इसमें एक खास ध्यान है, सिर की चोटी से ऊपर ध्यान के नाम से एक ध्यान है, जरूर करके देखिएगा तो आप अनुभव कर पाएंगे। तो अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप अगर अभी बताऊं तो वो क्या होगा। चक्र जागरण की इस क्रिया का पहला जो चरण है वो है मूलाधार, यानी रूट चक्र से शुरू किया और उसके बीज मंत्रों की चैंटिंग करते हुए उसके चक्र जागरण की प्रक्रिया को पूरा करते हुए आप धीरे-धीरे आज्ञा चक्र तक पहुंचे। तो मूलाधार से स्वाधिष्ठान से मणिपुर होते हुए, हृदय चक्र से होते हुए, और फिर आप थ्रोट चक्र पर पहुंचे और वहां से पहुंचे थर्ड आई पर, थर्ड आई से क्राउन पर। थर्ड आई और क्राउन यानी कि जब आप वहां पहुंच जाते हैं तब आपको बहुत सारी दिव्य अनुभव तब तक आपको मिल चुके होते हैं। तो इसके लिए अभ्यास लगता है, समय लगता है, आपको ईड़ा पिंगला और सुषुम्ना नाड़ियों को जागृत भी करना होता है। इसके ऊपर हमारे बहुत सारे वीडियोस दिए हुए हैं। कुण्डलिनी जागरण भी कुछ लोगों को अनुभव होता है। जैसे भी आप क्राउन पर जरूर पहुंचे, जब आप क्राउन पर पहुंच जाते हैं, सहस्रार पर पहुंच जाते हैं, तो सिर में चींटियों के चलने जैसा अनुभव होने लगता है और वहां पर इसका दूसरा चरण शुरू होता है। तो दूसरा चरण क्या है, दूसरा स्टेप क्या है? दूसरा स्टेप है कि आप मन के सभी अलग-अलग लेवल्स को पार करने लगते हैं। तब आपका अपने काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आदि सभी नकारात्मक पहलू आपके जीवन में समाप्त होने लगते हैं। तो आप बहुत लंबे समय तक ध्यान की उस गहरी अवस्था में टिक पाते हैं। इस गहरी अवस्था का ही दूसरा नाम समाधि के रूप में पतंजलि योग में बताया गया है कि आप समाधिस्थ होने लगते हैं। आपको कभी-कभी झलक आने लगती है, तब यह है द्वितीय चरण। तीसरे चरण में आपकी यात्रा यहीं समाप्त नहीं होती, अब आपको सहज ही आप उस अवस्था में रहने लगते हैं। यानी कि जो पहले कभी-कभी होता था अब वो बहुत लंबे समय तक रहता है, अर्थात आपका ध्यान Crown Chakra में कंटिन्यूसली बना रहता है। क्या आपने इस अवस्था का अनुभव किया है या आपने दूसरी अवस्था का या पहली अवस्था का अनुभव किया? तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। जब तीसरी अवस्था आती है तो यहां पर आपकी अंदर Timelessness की अवस्था का पहुंच पाना बहुत आसान होता है। अनेक बार आपको लगेगा कि आप अभी बैठे थे और अभी उठ गए ध्यान से, लेकिन वास्तव में जो समय था वो एक, दो, तीन, चार घंटे भी बीत जाता है। ये वही अवस्था होती है जिसमें पहुंचने के बाद, जिसमें पहुंचने के बाद अनेक योगी जो हैं वो लंबे समय तक टिक पाते हैं। शुरू में इसकी अवस्था एक शुरुआती तौर पर ये तीन चार घंटे की समाधि होती है और उसके बाद एक लंबी अवस्था समाधि की आती है। अब मैं नंबर चार पर उसी समाधि अवस्था का बयान करता हूं। तो चार नंबर पर है समाधि अवस्था, यानी वो अवस्था जहां पर आप समाधान में उतर गए, जहां पर समाधि के दो पार्ट होते हैं, सविकल्प समाधि और निर्विकल्प समाधि, अर्थात वहां कोई विकल्प बचा ही नहीं, वहां पर केवल एक परम शून्यता होती है। उस परम शून्यता में आप अपनी चेतना का विस्तार अनुभव करते हैं। आप ऐसा अनुभव करते हैं जैसे आप हैं ही नहीं, ये शरीर नहीं है, आप एक विराट चेतना है। और ऐसा अनुभव होता है कि जैसे आप पूरे ब्रह्मांड में फैले हैं। आपका ये शरीर का बोध तो कभी का समाप्त हो चुका होता है। जैसे ही आप इस शरीर की बोध को छोड़ पाते हैं तो वहां पर मन भी नहीं बचता, विचार भी नहीं बचते, भाव भी नहीं बचते, और केवल एक चेतना का, कॉन्शियसनेस का ध्यान वहां पर बना रहता है। और वो जो चेतना है वो विराट है, वो एक शरीर तक सीमित नहीं है, वो ऐसा लगता है कि जैसे पूरे ब्रह्मांड में फैली हुई है। और क्योंकि वो पूरे ब्रह्मांड में फैली हुई है, उसका कोई और छोर नहीं है, वहां पर टाइम एग्जिस्ट नहीं करता। और आपको बहुत लंबे समय तक आप समाधि में उतर सकते हैं। ऐसी अवस्था को ही मैंने चौथी अवस्था की बात कही है। यही है Timelessness की स्थिति। अनेक लोग इसमें परमानंद की अनुभूति करते हैं। हमारी थर्ड आई की क्लास में हम घंटों तक इस अवस्था में बैठे रहते हैं और इसके बाद योग समाधि की क्लास में हम योग की समाधि की अलग-अलग अवस्थाओं में ये आनंद जो है वो पाते हैं। आपको भी कभी अनुभव करना हो तो आप इन क्लासेस को चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे इनके कुछ अनुभव यूट्यूब पर देख सकते हैं। अनेक चीज़ें मैंने यूट्यूब पर समाधि के बारे में बताई हैं, प्लीज़ उन्हें फॉलो करके देखें। संजीव मलिक समाधि वर्ड सर्च करें तो आपको बहुत कुछ पता चलेगा। क्या आपने भी इस उम्मीद अवस्था का कभी अनुभव किया है? अगर हाँ तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you very much.